बॉलिवुट इंडस्ट्री में हैंसम हंक के नाम से मशहूर अभीनेता जौन इब्राहिम आज भी फिल्मों में अपनी जबर्दस टंट आक्शन के साथ साथ अपने जबर्दस लुक के लिए भी जाने जाते हैं और एक समय इनके इसी लुक पर बॉलिवुट की कई अभीनेत फिदा थी और उनका प्याद जौन इब्राहिम के प्रदी इतना ज्यादा बढ़ गया था कि वो इनके लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार थी पर शायद जौन इब्राहिम ने ही उनके प्यार को ठुकरा दिया और इसी वज़ों से वो सभी अभीनेत्रियों से दूर हो इसलिए आज किस वीडियो में हम आपको जौन इब्राहिम के उन्ही प्रेमी काउं से रूबरू करवाएंगे जिनका प्यार जौन इब्राहिम के लिए बिलकुल पागल पन वाला था अगर आप भी उन अभिनेत्रियों से रूबरूख होना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के अंतग बने रहिएगा साथ ही इस दमदार आक्टर के लिए एक लाइक तो बनता है इस लिस्ट में सबसे पहले बात करते हैं राज फिल्म से फेमिस हुई अभी नेत्री बिपाश बसु के बारे में इनका प्यार तो जगजाहर है कि वो जौन इबराहिम से कितना प्यार करती थी दोनों के प्यार की शिर्वात जिसम फिल्म से हुई थी जहां फिल्म में इंटिमेट सीन्स करने के दौरान ही दोनों दूसरे के बेहत करीब आ गए थे और करीब 9 सालों तक दोनों लिवन रिलेशन्शिप में भी रही थे बिपाश्य बिसु का प्यार तो जोन इब राहिम के लिए इतना शुद्दत वाला था कि वो अपनी करीयर से जदा जोन इब रही में एक साथ डबल गेंग कहेल रहे थे वेन के साथ साथ अपनी लांग ठाइम गल्फेन प्रिया रुन्चाल को भी देट कर रहे थे और इस बीच वेख पोस्ट के माधियम सी विपाशा विसू को पता चला कि ज जान इबराहेम उनके साथ double dating कर रही है तो उन्होंने उन से ब्रेक अप कर लिया आपको जान कर हेनानी होगी कि जान इबराहेम से ब्रेक अप करने के बाद विपाशा काफी depression में चली गई थी इस लिस्ट में श्रिलंकन ब्यूटी क्वीन जाकलीन फिनान्डेस का नाम भी श्रिमार है जो कि एक समय जॉन से बेंतहां महबत क्या करती थी बता दी जाकलीन का दिल उनके लिए हाउसफल 2 फिल्म के सेट पर ही धड़क गया था और उसे दोरान दोने एक दूसरे के बेहत करीब आ गए थे जहां जाकलीन इनसे शिदत वाला प्यार कर बैठी थी और इनके साथ शादी करने के सपने संजो कर बैठी थी तो वहीं जॉन का प्यार उनके लिए एक अट्राक्शन था और इसी वज़े से जॉन ने कुछ समय बाद ही इनसे पीछा चुड़ा लिया जी हां जॉन इब्राहिम की सबसे पहली गल्फरिंट का नाम लिया जाए तो सबसे पहले रिया सेन का नाम ही आएगा बता दे रिया और जॉन इब्राहिम के प्यार की शिर्वात तब हुई थी जब जॉन मॉडलिंग कर रहे थे और उसे दोरान इन दोनों की मुलाकात हुई और वहीं मुलाकात प्यार में तबदीर हो गए दोनों का प्यार एक दूसरों के प्रती काफी श्यदत वाला था दोनों एक दूसरों से शादी भी काना चाहते थे पर शायद किसमत को कुछ और ही मन्जूर है तब ही तो जॉन की लाइफ में विपाश्य बसू ने दस्तक दे दी और इसी वज़े से उन्होंने रिया से इन कि जॉन ना सिर्फ उस समय बिपाश्य को धोका दे रहे थे बलकि साथ ही साथ इने भी धोका दे रहे थे और इस बात के बारे में प्रिया रुद्चाल को पता चला तो वे इन से काफी खफा हुई पर बाद में जॉन ने इन्से माफी मांगी और उन्होंने इन्हें साथी बॉलिवुड जगत से जुड़ी मसालदार खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें